बचपन से लेकर बड़े होने तक बड़ों के मुँह से बस एक ही बात सुनने को मिलती है, अच्छे से पढ़ लिख जाओ ताकि कहीं ढंग की नौकरी मिल जाए। बचपन से ही हमारे माइंड की कंडीशनिंग कुछ इस तरीके से की जाती है कि बड़े होने तक हम सब झूठ को सच मानने लगते हैं कि नौकरी ही सब कुछ है। आज पूरा विश्व कोरोना महामारी के संकट से जूझ रहा है। इस बीच हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी नौकरी से हाथ धोया है और पूरे विश्व में करोड़ों लोग अपनी जॉब से निकाले गए हैं। अब बात आती है कि जिन लोगों ने अपनी नौकरी से हाथ धोया है, वो अभी क्या कर रहे होंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि 90 परसेंट से ज़्यादा लोग किसी दूसरी नौकरी के तलाश में हैं और उनमें से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अपनी बची हुई सेविंग्स में गुजारा कर रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि कब कोरोना का यह संकट दूर हो और उन्हें अपनी जॉब फिर से मिल सके। रिस्क न लेना सबसे बड़ा रिस्क है। लोगों को लगता है कि जॉब और बिजनेस की तुलना में जॉब में कोई रिस्क नहीं है, आराम से अपना काम करो, टाइम पर सैलरी पाओ और धीरे धीरे आपका ग्रोथ होता रहे। लोगों के अनुसार बिजनेस में रिस्क ज़्यादा है, यदि फेल हुए तो लोग क्या कहेंगे, दुनिया हंसेंगी, फंडिंग प्रॉब्लम, एक से बढ़कर एक चैलेंजेस, स्ट्रगल। बिजनेस में लोग बहुत सारे प्रॉब्लम्स गिनाने लगते हैं और इसे एक बड़े रिस्क की तरह देखते हैं। इसीलिए ज़्यादातर लोग रिस्क लेने से बचते हैं, पर वो कहते हैं ना, रिस्क न लेना सबसे बड़ा रिस्क है। यदि लोग थोड़ा सा हिम्मत करके आउट ऑफ द बॉक्स सोचे तो वो अपनी सोच से कितना ज़्यादा कर सकते हैं उसका उन्हें अंदाज़ा भी नहीं होता। जॉब करने वाले ज़्यादातर लोग अपनी नौकरी से खुश नहीं होते, लेकिन वे इस बात से हमेशा खुश रहते हैं कि महीने के आखिर में उनकी सैलरी क्रेडिट होती है। इससे वे अपनी ज़रूरतें पूरी कर सके, उनकी लाइफ जैसे चल रही होती है वैसे ही उसके साथ समझौता कर लेते हैं। उन्हें लगता है कि वो जो भी उनकी ज़िंदगी में चल रहा है सब सही है, लाइफ जैसे कट रही है कटने दो, यही कंफर्ट जोन है। वे एक कदम भी आगे बढ़ाने के बारे में नहीं सोचते क्योंकि उन्हें बचपन से ही यह सुन रखा होता है कि जॉब लगने के बाद लाइफ सेट हो जाती है। लेकिन अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर कुछ ऐसा करना जिससे आप दूसरों के लिए जॉब के अवसर तैयार कर सकते हैं, ऐसी सोच आपको बहुत दूर तक लेकर जा सकती है। पेरेंट्स के लिए मेरा अनुरोध है कि सभी पेरेंट्स के लिए उनके बच्चे खास होते हैं। हर बच्चे में कुछ ना कुछ खूबी ज़रूर होती है। आज टेक्नोलॉजी हर दिन बदल रही है, समय बदल रहा है और ऐसे में अब सोच को भी बदलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
सभी पेरेंट्स, मैं यही कहना चाहता हूँ कि अपने बच्चों को जॉब क्रिएटर बनने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। उन्हें बताइए कि वो दूसरों को रोज़गार देकर इस देश में एक बड़ा बदलाव ला सकता है। यदि आपकी वजह से किसी के घर में चूल्हा जल रहा है, आप किसी को रोज़गार देकर देश की आर्थिक स्थिति को सुधारने में अपना बहुमूल्य योगदान दे रहे हैं। भले ही आप दो लोगों को ही जॉब दे रहे हैं, लेकिन उन दो लोगों के पीछे जो परिवार चल रहा है, उनकी दुआएँ आपको ही मिलेगी। कुछ छोटा करने के लिए ये ज़िंदगी बहुत बड़ी है, लेकिन कुछ बड़ा करने के लिए ये ज़िंदगी बहुत छोटी है। जीवन आसान नहीं होता, इसे आसान बनाना पड़ता है।